अब मैं लेता हूँ इस हल्के से कॉटन को, दिखाऊंगा आपको कॉटन भी जलेगा। तो यहाँ पे मुझे भी इस तरह से अच्छी तरह से ये transparent fire नहीं दिख रही है। तो यहाँ पे ये एक ट्रांसपेरेंट और hidden fire है, तो दिखाऊंगा आपको। इतनी लेवल पे ये कॉटन जल जाता है। तो यहाँ पे आपने देख लिया। हम आपको दिखाएंगे सैनिटाइजर में किस तरह से आग लग जाती है। तो यहाँ पे हमने लिया है हैंड सैनिटाइजर, जो कि दो हज़ार उन्नीस से पहले नहीं था, लेकिन दो हज़ार उन्नीस के बाद कोरोना की वजह से बहुत सारा मार्केट में आ गया। तो आज हम आपको इसको जलाकर दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने इस शीट पे सैनिटाइजर डाल दिया। अब हम देखते हैं इसको आग लग जाएगी या नहीं। तो यहाँ पे हम इसको जला देंगे। तो यहाँ पे ये जल रहा है लेकिन ये नहीं दिख रहा है, तो आपको हम अभी दिखाएंगे। और यहाँ पे ये हीट भी दे रहा है। ये एक hidden fire है जो कि नहीं दिखता है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आग जल रही है, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको इस फोम को जला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे ये फोम जल जाता है लेकिन पता नहीं चलता। इसके बाद मैं आपको इस तरह से कॉटन को जला के दिखाता हूँ। यहाँ पे ये आग नहीं दिख रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। और मैं आपको दिखाता हूँ कितनी आग ये ऊंची है। तो यहाँ पे सैनिटाइज को थोड़ा सा दूर रखना है क्योंकि ये जल सकता है। अब मैं आपको यहाँ पे पेपर दिखाता हूँ कितनी हाइट पे ये आग है, लेकिन ये नहीं दिख जाती है। तो यहाँ पे मैं आपको इस तरह से दिखा लेता हूँ। तो इधर से आग लग जाती है। तो यहाँ पे ये जल रहा है लेकिन ये नहीं दिख रहा है अच्छी तरह से। तो इससे हमको पता चला अगर हम सैनिटाइजर को आग लगाएंगे तो वो जल सकता है। तो हमको हाथ पे कभी भी नहीं लेना चाहिए। अब अगर हम चम्मच पे लेंगे, देखेंगे क्या होता है। तो मैं इसको इस तरह से खाली गैस लगाता हूँ और ये जल जाता है। मैं पूरा लाइटर इस तरह से नहीं दबा रहा हूँ, बल्कि इस तरह से खाली गैस निकाल रहा हूँ।
तो यहाँ पे आग जल रही है, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको इस फोम को जला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे ये फोम जल जाता है लेकिन पता नहीं चलता। इसके बाद मैं आपको इस तरह से कॉटन को जला के दिखाता हूँ, यहाँ पे ये आग नहीं। तो यहाँ पे हमने इसमें सैनिटाइजर डाल दिया। अब हम इसको जला देंगे। आपको ये नहीं दिख रहा है लेकिन मुझे ये दिख रहा है कि ये जल रहा है। तो आपको दिखाऊंगा, ये एक ट्रांसपेरेंट फ्लेम है जो कि नहीं दिख रही है। तो यहाँ पे मैं आपको इस कागज को जला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे क्लियरली आपको भरोसा हो जाएगा कि ये जल रहा है। तो यहाँ पे मैं इसको इस तरह से देख लिया आपने, यहाँ पे ये जल गया। अब मैं यहाँ पे और एक कागज लेता हूँ तो दिखाऊंगा आपको ये अभी भी जल रहा है। तो आपको ये नहीं दिख जाएगा क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट एक फ्लेम है जो कि नहीं दिख रही है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पे ये खुद ही जल गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे अभी गिलास भी जलने लगा। कभी भी अगर आप सैनिटाइजर का यूज करते हो, सैनिटाइजर को हाथ पे डालते हो, उसके बाद आपको कोई भी हीट नहीं देनी है क्योंकि आपको पता नहीं चलेगा कि आपका हाथ जल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली किस तरह से यहाँ पे गिलास भी जल गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे सैनिटाइजर डाल दिया और इसके बाद मैं इस सैनिटाइजर को जलाता हूँ। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है हल्की सी यहाँ पे फ्लेम है। तो यहाँ पे मैं इसको कागज को जला के देख लेता हूँ। तो यहाँ पे इस तरह से ये ट्रांसपेरेंट फ्लेम है, ये नहीं दिख जाती है। तो यहाँ पे इसमें सैनिटाइजर है और यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट फ्लेम है जो कि अच्छी तरह से नहीं दिखती है। तो यहाँ से आपको मैं दिखाता हूँ सैनिटाइजर। तो यहाँ पे जल रहा है सैनिटाइजर। दूसरा वाला दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं सैनिटाइज को इसमें डाल लेता हूँ और इसके साथ मैं यहाँ पे इसको लाइटर से जला लेता हूँ। तो यहाँ पे ये जल्दी ही जल गया।
आप देख सकते हो।
हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आप हमारे नए एक्सपेरिमेंटल वीडियो देख सकें।
और यहाँ पे इसमें बहुत सारा टाइम लगेगा, तब तक आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को like करना। तो यहाँ पर मैं आपको इस तरह से दिखाता हूँ, आलू इस तरह से जल गया है और इसमें हल्का सा धुआं भी उठ रहा है। इसको ले लिया और अब मैं इसको इस तरह से जला लेता हूँ। तो यहाँ पे आपने देख लिया सिर्फ यहाँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देख लिया एक hidden fire. अब मैं इसी सैनिटाइजर को इस तरह सोयाबीन के ऊपर डाल लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक सोयाबीन जो कि जल जाएगा, जिसको हम न्यूट्री भी बोलते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से इसमें सैनिटाइजर को डाल दिया एक सोयाबीन के दाने में। तो इसके बाद मैं इसको इस तरह से जला लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ hidden fire. तो इस तरह से मैं एक कागज को लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा इसकी लेवल लगभग इतनी तक है। तो यहाँ पे ये पेपर जल गया नहीं, तो यहाँ पे ये जल रहा है लेकिन ये नहीं दिख रहा है अच्छी तरह से।
हाँ।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो सैनिटाइजर और एल पी को अगर रख दिया जाएगा,
सादिकस ؤنۍزِ آز।
अगर सैनिटाइजर और